जय हिंद मेरे देश के भावी फौजियों, आप सभी का हमारे YouTube channel day to day learning पर स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे SSC GD 2023 के लिए हिंदी क्वेश्चन पेपर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा। दोस्तों पूरे 40 में 40 अंक लाना है तो हमारे साथ आज ही जुड़ जुड़ जाइए। दोस्तों आज चलिए हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं, देखना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है हम सभी के पास, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करना है। दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करना है। और क्वेश्चन है कमल, कमल का समानार्थी शब्द क्या होगा? ऑप्शन है अमीय, अमृत, अरविंद या आयतन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अरविंद, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दिए गए शब्द का वह भाग ज्ञात करिए कीजिए जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है चुने। क्वेश्चन है प्रधानमंत्री ने डैश, मतलब कि यहाँ एक नंबर गलती है या पढ़ना है आगे, हिंदी अध्यापक दो नंबर गलती है या आगे पढ़ना है को बुलाए। तो दोस्तों प्रधानमंत्री ने हिंदी अध्यापक को बुलाए ना, बुलाए के जगह पर यहाँ पे होगा प्रधानमंत्री ने हिंदी अध्यापक को बुलाया होना चाहिए था, यहाँ पर बुलाया, ठीक, बुलाया होना चाहिए था, तो यहाँ पर बुलाया है, यानी हम लोग का गलत जो है तीन नंबर क्वेश्चन में गलती है, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दिए गए रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यदि इसे प्रतिस्थापित करने की आवश्यकता नहीं है तो विकल्प किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, चुने। क्वेश्चन है पिताजी मेरे लिए कुछ कपड़े ले आए। यहाँ जो दोस्तों दिया है रेखांकित भाग, इसको चेंज करना है, यानी इसके जगह पर कौन सा ऑप्शन आ सकता है। मेरे पिताजी मेरे को या मुझे या किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है या मेरे लिए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे पिताजी, मेरे पिताजी मुझे, मेरे पिताजी मेरे लिए कुछ कपड़े ले आए, यानी दोस्तों इसका राइट आंसर होगा किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सामान्य नियम के विरुद्ध बात वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। ऑप्शन है विवाद, संवाद या वाद या अपवाद। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अपवाद, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अपवाद का अपवाद का अर्थ होता है उल्लंघन, अपवाद कहलाता है। उप अपवाद क्या कहलाता है? उल्लंघन जो है अपवाद कहलाता है। अगला क्वेश्चन है दिए गए वाक्यांश के लिए रेखांकित खंड को यहाँ पर चुन चूज करना है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन है मेरी गाय को छूने का उत्साह कभी कोई नहीं कर सकता क्योंकि वह मारती है। ऑप्शन है मेरी गाय को छूने की मेहनत, मेरी गाय को छूने का हिम्मत, या किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, या मेरी गाय को छूने का साहस। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरी गाय को छूने का साहस, यानी मेरी गाय को छूने का साहस, यानी जो होगा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा साथियों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है मुझे मजा आती है, रेखांकित रेखांकित शब्द की त्रुटि बताइए। ऑप्शन है लिंग के कारण, वचन के कारण, विशेषण के कारण या कारक के कारण। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लिंग के कारण। दोस्तों यहाँ पर होना चाहिए मुझे मजा आता है, यानी लिंग के कारण इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गुण दोष का समरूप मूल्य मूल्य मूल्यांकन करने के लिए एक शब्द का शब्द लिखिए। गुण दोष सशस्त्र, शास्त्रज्ञ या ज्यो ज्योतिषी या जिज्ञासु या समीक्षक। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा समीक्षक। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस प्रश्न में एक शब्द चार अलग अलग प्रकार से लिखा गया है जिसमें से केवल एक ही ढंग से लिखा गया है। सही बरतने वाली शब्द का चयन करना है। क्वेश्चन ऑप्शन है अनाधिकार या अनाधिकार या अंधिकार या अनधिकार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अनाधिकार, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अनाधिकार का अर्थ होता है अधिकार। ठीक है दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है विकल्प को चुने। क्वेश्चन है स्टेशन पहुंचते ही स्टेशन पहुंचते ही वह फोन कर दिया। ऑप्शन है फोन कर दिया, कोई त्रुटि नहीं है, या स्टेशन पहुंचते ही, या वह। तो दोस्तों यहाँ पर होगा वह राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि स्टेशन पहुंचते ही उसने फोन कर दिया, यहाँ होना चाहिए उसने फोन कर दिया। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भी रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करना है। तो दोस्तों मैं आपका दर्शन करने आया हूँ। क्वेश्चन क्या है, मैं आपका दर्शन करने आया हूँ। ऑप्शन है किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, या मैं आपकी, या मैं आपके, या मैं आपसे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मैं आपके दर्शन करने आया हूँ, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करना है। क्वेश्चन है डैश से गहने बनते हैं, डैश से गहने बनते हैं, टीन, सोने या लोहे या सोना। तो दोस्तों इस, इसका जो राइट आंसर होगा हो जाएगा सोने से गहने बनते हैं, यानी बहुवचन दिया है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, वह बात जो जनसाधारण में चलती आ रही है, वह बात जो जनसाधारण में चल चलती आ रही है, इस वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द शब्द दीजिए। ऑप्शन है कूप, कूपम झूठ झूक, किंवदंती या कृतज्ञ या कलोप कल्पित। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा क्यू द्वंदी, यानी आप क्यू द्वंदी यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो जो मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। मुहावरा क्या है साथियों? कथा के बैंगन, कथा के बैंगन का सही अर्थ निकालना है, यानी मन गदन गदन बातें या कृपद कृपण व्यक्ति या असंभव वस्तु या केवल दूसरों के लिए उपदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कथा के बैंगन, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, यानी केवल दूसरों के लिए उपदेश। कथा कथा के बैंगन का मुहावरा होता है केवल दूसरों के लिए उपदेश। साथियों अगला क्वेश्चन है, जून 2021 में करंट का क्वेश्चन हो गया, मेरी डैश है कि मुझे चार दिन की छुट्टी दी जाए। मेरी डैश है यानी मेरी के बाद यहाँ पे कौन सा शब्द आएगा? प्रार्थना है, याचना है या पूजा है या आराधना है। तो दोस्तों मेरी प्रार्थना है कि मुझे चार दिन की छुट्टी दी जाए। साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, इस प्रश्न में एक शब्द एक शब्द चार चार अलग अलग प्रकार से लिखा गया है, जिनमें से केवल एक ही सही शब्द है। दोस्तों यानी कहने का मतलब है ये चार ऑप्शन में से कौन सा सही वर्तनी से लिखा गया है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मातृ मातृहीन, यानी option option B right answer हो जाएगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सद्भाव सद्भाव यानी रेखांकित शब्द का विलोम चुनना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दुर्भाव, ठीक, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दुर्भाव का अर्थ होता है बुरी भावना होती है, दुर्भाव का अर्थ बुरी भावना होती है। साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करें। शब्द है यमुना, यमुना का समानार्थी शब्द क्या होता है? ऑप्शन है अकर्जा या तो तराग या आप आपगा या निमर्गा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अकर्जा, यानी option number A right answer हो जाएगा। यमुना का और भी समानार्थी होता है जो है काली कालिंदी, यानी कालिंदी भी यमुना का समानार्थी होता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दिए गए शब्द का विलोम चुनना है। विलोम चुनना है किस चीज का? द्रुत का विलोम चुनना है। साथियों द्रुत, द्रुत का विलोम जो होता है ऑप्शन में है मंथर या अद्वैत या जड़ या बेग। तो साथियों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मंथर। साथियों द्रुत का द्रुत का शाब्दिक जो अर्थ होता है शीघ्रता पूर्वक से आगे बढ़ने वाला को हम लोग क्या कहते हैं, द्रुत कहते हैं। तो जय हिंद साथियों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। साथियों आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो thank you दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।